फ्रेंड्स देखिए रोल बैक का प्रॉब्लम बहुत लोगों को आ रहा है, तो सबसे पहले आपको रोल बैक की हिस्ट्री डिलीट करनी है और उसके साथ ही साथ फील्ड वाली हिस्ट्री भी डिलीट करनी है। ये देख सकते हैं मेरा कितना ज़्यादा withdrawal failed हो चुका था कल, और उसके बाद यहाँ पे देखिए सारी हिस्ट्री डिलीट हो गई। तो अभी क्या करना है, अभी यहाँ से हमको पहले मैसेज वाली में से भी सारे फील्ड की हिस्ट्री डिलीट कर देनी है और उसके बाद आ जाना है फिर से विड्रॉ मार मार के देखते हैं विड्रॉ हो रहा है या नहीं। अगर आपका ऐसे नहीं होता है तो फ़ोन रिस्टार्ट करके फिर आके विड्रॉ कर लिया करो, होने का चांसेस बढ़ जाएगा। ठीक है, अभी पाँच हज़ार का मैंने विड्रॉ कर दिया है, तो अभी आया नहीं है, इंस्टेंट पेमेंट नहीं आ रहा है, तो कोई बात नहीं, थोड़ा देर का वेट कर लेते हैं। बाकी यहाँ पे देखते हैं, पहले ऐप को एग्जिट कर लेते हैं और उसके बाद फिर से एक बार ही ओपन करके एक विड्रॉ और लगा देते हैं। ठीक है, अभी ऐप ओपन हो रहा है, तो ऐप ओपन होने के बाद हमें फिर से एक और विड्रॉ लगा देना, मतलब कि ये कि रोल बैक की हिस्ट्री आपको डिलीट करना ही करना है और साथ ही साथ फील्ड की भी हिस्ट्री डिलीट कर देनी है। उसके बाद उम्मीद है कि आपको ऐसा प्रॉब्लम जल्दी फिर नहीं देखने को मिलेगा। रियर केस होता है, कभी-कभी ऐसा प्रॉब्लम आता है। अगर ऐसा प्रॉब्लम आए तो आप अगर एक दिन दो, एक बार दो बार तीन बार ऐसा आए तो आप एक दिन का वेट कर लिया करो, उसके बाद विड्रॉ कर लिया करो। ठीक है, तो अभी देखते हैं क्या होता है, अभी विड्रॉल आया कि नहीं आया, तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। वैसे मेरे ख्याल से फेल्ड नहीं होना चाहिए अब की बार, क्योंकि कल रात का विड्रॉल था वो, और आज सुबह मैंने फिर से डिलीट करके हिस्ट्री विड्रॉ किया है। तो देखते हैं विड्रॉ आता है या नहीं आता है या फेल्ड होता है। तो ज़्यादा टाइम आपका नहीं लगेगा, सिर्फ दो मिनट की वीडियो है, तो दो मिनट वीडियो को देख लीजिए। बाकी जिनका प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल चुका है वो अपना जाके ऐसा ही कर ले जैसा मैंने अभी अभी आपको वीडियो में बताया। ठीक है, तो अभी के लिए फ़िलहाल नहीं आ रहा है, तो थोड़ा सा आप वेट कर लेते हैं और उसके बाद हम फिर से बता देते हैं आपको। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे रिचार्ज की हिस्ट्री आ गई है, विड्रॉ हो गया है, मैंने तीन हज़ार और विड्रॉ कर दिया है। ये जो अभी पाँच पाँच हज़ार के विड्रॉल हैं ये आ चुके हैं, अभी रोल बैक का प्रॉब्लम हो गया है ख़त्म। ठीक है, तो वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। बाकी आगे के लिए आपको फिर मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में, वी आई पी फोर में बहुत जल्द आने वाला भी हूँ। ठीक है, बाय।